नमस्कार दोस्तों, Rail Path चैनल पे फिर से एक नई वीडियो के साथ आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त परवीन सर और आज डिस्कस करेंगे हाल ही में Dhanbad division में पाँच तीन दो हज़ार तेईस को एग्जाम हुआ था L D C J E P way का, उसी क्वेश्चन एनालिसिस के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, जिससे ऐसे नए आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। दोस्तों, इस चैनल पे काफ़ी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का वीडियो और क्वेश्चन बैंक पहले से अपलोड किया हुआ है, तो अगर आप नहीं देखे हैं तो आप बारी-बारी से देखकर तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। दोस्तों, अब मैं क्वेश्चन के ऊपर लेकर चलता हूं। L W R C W R के लिए अधिकतम कितने ढलान की अनुमति है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा वन इन हंड्रेड, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। भारत में रेल तापमान क्षेत्रों की संख्या क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा चार, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। एस सी जे यानी स्विच एक्सपेंशन ज्वाइंट की जीभ और स्टॉक रेल की आयलिंग और ग्रीसिंग की फ्रीक्वेंसी, तो ये कितने दिन पे किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह दिन, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। साठ किलोग्राम रेल में लंबवत घिसाव की सीमा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तेरह एम एम, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। रेल में लेटरल घिसाव को रेल टेबल टॉप के नीचे डैश एम एम पर मापा जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तेरह से पंद्रह एम एम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। अनुपयोगी स्क्रैप रेल को किस रंग से रंगा जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा रेड, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। सीफा बोर्ड या डब्ल्यू एल बोर्ड समपार फाटक के कितने दूर पर लगाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 600 मीटर, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। डेटोनेटर पटाखा का सामान्य आयु डैश वर्ष है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच वर्ष, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। गेट पोस्ट से स्पीड ब्रेकर की न्यूनतम दूरी, तो न्यूनतम दूरी क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बीस मीटर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। दोस्तों, एलसी गेट के लिए स्पेशल एक मेरा वीडियो बना हुआ है, अगर आप नहीं देखे हैं तो आप वो वीडियो को ज़रूर देख लें, जिससे आपको एलसी गेट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन कभी भी नहीं छूटेगा, यह मेरा गारंटी है।
समपार फाटक में चेक रेल का गैप कितना होना चाहिए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा इक्यावन से संतावन एम एम, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। समपार फाटक में बैनर फ्लैग चेक रेल से कितनी दूरी पर लगाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच मीटर, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। अगर आप भी जे ई पी वे की तैयारी करते हैं या करना चाहते हैं तो जे ई पी वे के लिए 2000 क्वेश्चन बैंक का पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर टिक करके या व्हाट्सएप से संपर्क करके हिंदी या इंग्लिश में ले सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। बी वन क्लास समपार फाटक का टीवीयू कितना होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। कंक्रीट स्लीपर वाले समपार फाटक का ओवरऑलिंग कितने समय में किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दो वर्षों में, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। गेटमैन के लिए मेडिकल कैटेगरी क्या होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ए थ्री, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। समपार फाटक में चेक रेल की लंबाई, तो चेक रेल की लंबाई कितना होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सड़क की चौड़ाई से दो मीटर अधिक, यानी कि इसका आंसर डी हो जाएगा। इस तरह से अगर सड़क है तो इससे एक मीटर इधर और एक मीटर इधर अधिक होना चाहिए चेक रेल की लंबाई। सभी समपार फाटक पर यातायात की आवधिक गणना कितने समय पर की जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तीन साल, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। इनमें से कौन सी टैंपिंग मशीन है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? टैंपिंग मशीन कौन सा है? तो ये सभी मशीन के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो ये देखिए टैंपिंग मशीन हो जाएगा ड्यूमेटिक, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। एक समय में तीन स्लीपर को पैक करने वाली मशीन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर देखिए टैंपिंग एक्सप्रेस हो जाएगा, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। टैंपिंग एक्सप्रेस और ब्रैकेट में थ्री एक्स भी ये मशीन को बोला जाता है। पटरी के कंसोलिडेशन के लिए किस मशीन का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा डी टी एस, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। एक ही लाइन में चलने वाले पटरी के कंसोलिडेशन के लिए किस मशीन का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा डीटीएस, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। एक ही लाइन में चलने वाले दो ट्रैक मशीनों के बीच रखी जाने वाली न्यूनतम दूरी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 200 मीटर, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। यूनिमेट मशीन द्वारा एक बार में कितने स्लीपरों को पैक किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा एक, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। टर्न आउट के नवीकरण के लिए किस मशीन का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा टी ट्वेंटी एट मशीन, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। टीआरसी का पूरा नाम, तो टीआरसी का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रैक रिकॉर्डिंग कार, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। एक कर्व रेलवे ट्रैक में सुपर एलिवेशन कहाँ प्रदान किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा इनर रेल में, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। कर्व में अलाइनमेंट करते समय कौन सी रेल साइटिंग रेल होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आउटर रेल, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। कितने डिग्री से अधिक कर्व पर चेक रेल लगाई जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आठ डिग्री, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। कर्व के किस रेल पर चेक रेल लगाई जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा इनर रेल, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। ट्रांजिशन कर्व के आरंभ में सुपर एलिवेशन कितना होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जीरो एम एम, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। मंडल की किस पुस्तिका में अस्थाई गति प्रतिबंध दर्शाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा वर्किंग टाइम टेबल में, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। ऐसे कार्य जो सूर्योदय से शुरू होने के बाद उसी दिन सूर्यास्त पर समाप्त हो जाते हैं वह क्या कहलाता है? तो यह क्या कहलाएगा? छोटी अवधि के कार्य, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। कौशन बोर्ड गति प्रतिबंध के लिए कार्यस्थल से कितनी दूरी पर लगाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 800 मीटर, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। पुश ट्राली सक्षमता प्रमाण पत्र की वैधता कितने वर्षों का होता है? तो इसका आंसर देखिए एक वर्ष हो जाएगा, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। अगर I R P W M के अनुसार पूछा जाए तो ये दो वर्ष का हो जाएगा।
सार्वजनिक स्थल से अनाधिकृत कब्जे वाले को बाहर निकालने का कार्य किस एक्ट द्वारा किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पी पी एक्ट, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। कंप्यूटर में प्रेजेंटेशन तैयार करने के लिए कौन सा प्रोग्राम सबसे उपयुक्त है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा एम एस पावर पॉइंट, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। कंप्यूटर के अक्षर या लाइन की नकल करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है, यानी कि कॉपी करने के लिए? तो इसका आंसर हो जाएगा कंट्रोल प्लस सी, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। पुरुष रेलवे कर्मचारी को कितने दिनों का पितृत्व अवकाश दिया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह दिनों के लिए, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। रेल कर्मचारी के द्वारा पूरे सेवा काल में कितने औसत वेतन या छुट्टी जमा किए जा सकते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीन सौ दिन, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। रेल कर्मचारी को एस एफ फाइव कब जारी की जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मेजर पेनाल्टी, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। संपूर्ण सेवा के दौरान महिला कर्मचारी के द्वारा ली जा सकने वाली कुल चाइल्ड केयर लीव कितनी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 730 दिन, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। अगर आप भी जे ई पी वे की तैयारी करते हैं या करना चाहते हैं तो J E P way previous year question paper 2022 आपके लिए टॉनिक की तरह लाभदायक होगा। इसमें 2022 का टोटल 14 सेट यानी 1500 क्वेश्चन कवर किया गया है। अगर आप लेना चाहते हैं तो व्हाट्सएप से संपर्क करके या डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। One in twelve fan shaped turn out के हिल डाइवर्जेज कितनी होती है? तो वन इन ट्वेल्व का हिल डाइवर्जेज की दूरी जो है कितना होता है? तो इसका हो जाएगा एक सौ पचहत्तर एम एम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। One in twelve fan shaped turn out के स्विच की लंबाई कितनी होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दस एक सौ पच्चीस एम एम, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। One in eight and half curve turn out symmetrical slipped में लूप पर अधिकतम अनुमत गति कितनी होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीस किलोमीटर प्रति घंटा, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा।
टर्न आउट पर रेल कितने कैंट पर बिछाई जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा आंसर बिना कैंट के, यानी कि कैंट जीरो रहेगा। इसका आंसर डी हो जाएगा। सीएमएस क्रॉसिंग की रिकंडीशनिंग के बाद दरार की जांच किस परीक्षण से की जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ड्राई पेनेट्रेशन टेस्ट, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। यूएसएफडी मशीन का कुल जीवन काल लगभग कितना होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आठ वर्ष, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। यूएसएफडी परीक्षण के परिणाम स्वरूप आईएमआर रेल को कितने दिनों में बदल दिया जाना चाहिए? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीन दिनों के लिए, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा, तीन दिनों में बदल दिया जाना चाहिए। आईएमआर डिफेक्ट में कितने क्रॉस मार्क होते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीन क्रॉस, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। यूएसएफडी के दौरान मिली आईएमआर रेल में कितना गति प्रतिबंध लगाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीस किलोमीटर प्रति घंटा, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। रेल टेस्टिंग के दौरान कौन सी खराबी पाई जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आईएमआर, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। यूएसएफडी का पूरा नाम, तो यूएसएफडी का पूर्ण रूप क्या हो जाएगा? अल्ट्रासोनिक फ्ला डिटेक्शन, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। रेल का यूएसएफडी करते समय खराबी का नाम, तो वो क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ओबीएस और आईएमआर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। बिल्डर पर्यवेक्षक को प्रशिक्षण और प्रमाण पत्र कौन देता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा टीपीपी लखनऊ या टीडब्ल्यूसी विजयवाड़ा, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। पटरियों के वेल्डिंग करते समय मेटल डालने के बाद ट्रेनों को कितने समय के बाद पास करना चाहिए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीस मिनट बाद, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। वेल्डिंग करते समय रेल के सिरों का गैप तो कितना होना चाहिए? तो इसका आंसर रहता है पच्चीस प्लस माइनस वन, यानी कि या तो चौबीस या तो छब्बीस, इसका आंसर बी हो जाएगा। नए कार्यों के लिए न्यूनतम ट्रैक सेंटर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तिरपन सौ एम एम, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। आशा करता हूं दोस्तों ये पार्ट वन का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, जिससे मैं सेकंड पार्ट जस्ट जल्द ही लेकर आपके लिए आऊं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले जिससे आपको सेकंड पार्ट देखना मिस ना हो। धन्यवाद दोस्तों।